आज हम लोग एक बजट VPN का review करेंगे जो कि इंडिया में काफ़ी टाइम से रूल कर रहा है। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैंने VPN से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं पिछले पाँच साल में। आज हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं Surfshark VPN के बारे में, जिसको मैं पिछले पाँच साल से रेगुलरली यूज़ कर रहा हूँ। और यहाँ पे पिछले पाँच साल में बहुत सारी चीज़ें चेंज भी हुई है। तो आज इस डिटेल review में हम लोग देखेंगे कि कैसी स्पीड्स आपको 2025 में मिल रही है, प्राइवेसी कैसी है इसकी, मर्जर के बाद एक ऐसा हो गया है, क्या इसमें एक्स्ट्रा फीचर्स आए हैं, क्या ये लोग इम्प्रूव कर रहे हैं, स्पीड्स की स्टेबिलिटी, रिलायबिलिटी एक जो अच्छे VPN में होनी चाहिए, स्ट्रीमिंग के लिए कैसा है, ट्रैवल के लिए कैसा है, सब कुछ मैं बताऊंगा आज के इस डिटेल्ड review में। तो बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। तो Surfshark VPN के बारे में बात करी जाए तो ये 2018 में फर्स्ट टाइम आया था। उसके बाद इसने मार्केट काफ़ी जल्दी कैप्चर किया, काफ़ी जल्दी डोमिनेट किया because of their affordable price point. लेकिन 2022 में इसका यहाँ पे मर्जर हो गया नॉर्ड सिक्योरिटी के साथ में। ये वही कंपनी जिसके अंदर नॉर्ड VPN भी आता है। लेकिन मर्जर के बाद भी दोनों यहाँ पे सेपरेटली इंडिपेंडेंटली ही ऑपरेट कर रहे हैं, विच इज़ गुड. इसको आप लोग ऐसे समझो जैसे इंडिया में किया और ह्यूंडई है, पेरेंट कंपनी दोनों की सेम है बट दोनों इंडिपेंडेंटली यहाँ पर ऑपरेट करते हैं, वैसे ही सेम Surfshark और नॉर्ड VPN भी है। यूज़र इंटरफेस के बारे में बात करी जाए तो काफ़ी क्लीन यूज़र इंटरफेस है इनका। यहाँ से you can just easily select the servers और बहुत सारे जो भी आपको अलग-अलग फीचर्स में मिल जाते हैं, from antivirus to kill switch to ad blocker, जिसके बारे में मैं आगे आपको बताऊंगा। कनेक्ट करना काफ़ी ईजी है, just select the location, Singapore जैसे चाहिए सिंगापुर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। इफ़ यू नीड यूएस तो यूएस, या फिर फास्टेस्ट लोकेशन आपके लिए कौन सी रहेगी बेस्ड अपॉन द पिंग, वो सब यहाँ पर आपके लिए ऑटोमेटिकली सिलेक्ट कर देगा। एंड्रॉयड में भी आपको कोई दिक्कत नहीं जाएगी, you can just select the fastest location, या आपको ऑटोमेटिकली कनेक्ट कर देगा, कोई स्पेसिफिक सर्वर से आपको कनेक्ट होना है। अगेन यहाँ पर भी आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, सारे फीचर्स आपको इनके एंड्रॉयड ऐप में मिल जाएंगे, from clean web, kill switch to different protocols to split tunnel. Overall जो इसका यूज़र इंटरफेस है वो काफ़ी क्लीन है, तो कोई भी बिगनर इसको आसानी से यूज़ कर सकता है। सर्वर्स के बारे में बात करी जाए तो एट प्रेजेंट इनके 3200 सर्वर्स है, 100 कंट्रीज़ में इनकी प्रेजेंस है। इंडिया के बारे में बात करूं तो इंडिया में यहाँ पर आपको दो वर्चुअल सर्वर्स मिल जाते हैं, मुंबई और दिल्ली में। और इसके बाद इनके पी टू पी सर्वर्स भी है, ऑफस्केटेड सर्वर्स भी हैं। ऑफस्केटेड सर्वर्स मीन्स अगर कोई कंट्री है जहाँ से वो कनेक्शन VPN यूज़ करना अलाउ नहीं करते हैं, जैसे कि चाइना वगैरह, वहाँ के लिए ऑफस्केटेड सर्वर्स हैं। स्टैटिक आईपी मिल जाती है एंड डेडिकेटेड आईपी मिल जाती है। इंडिया में क्योंकि वर्चुअल सर्वर्स है तो ये नहीं मिलेगा, but if I select United Kingdom तो ये सारे सर्वर्स आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। And then last year Surfshark ने अपने सर्वर्स को टेन जी बी पी एस पे अपडेट कर दिया था। इसका मेन फ़ायदा ये रहता है कि स्पीड ज़्यादा रिलायबल हो जाती है, कि अगर मुझे एक टाइम पे दो सौ एम बी पी एस मिल रही है तो अगले टाइम पे मुझे बीस एम बी पी एस नहीं मिलेगी। You will get constant speed, बहुत ज़्यादा यहाँ पे फ्लक्चुएशन नहीं रहेंगे। बाकी आपको static I P servers, multi hop servers की दो कंट्रीज़ से जाके मैं फिर कनेक्ट हूँ, पहले यूएस से कनेक्ट हूँ, फिर यूके से कनेक्ट हूँ, फिर मेरा VPN कनेक्शन आए, तो ये मल्टी हॉप में आ जाता है। डेडिकेटेड आईपी है लेकिन वो आपको सेपरेटली यहाँ पे परचेज करनी पड़ेगी। स्पीड्स के बारे में बात करी जाए तो मेरा two twenty M B P S download और अपलोड का ओरिजिनल कनेक्शन है। जब मैंने इसको इंडिया के सर्वर से कनेक्ट किया तो one ninety M B P S की डाउनलोड और 83 एम बी पी एस की अपलोड मिली थी। यूएस में one eighty two M B P S download और 85 एम बी पी एस की अपलोड मिली थी।
ओवरऑल जो यहाँ पे मेरा डाउनलोड पे ड्रॉप हुआ था वो था 20%, अपलोड पे 60% के अराउंड ड्रॉप था, विच इज़ एक्सेप्टेबल. डाउनलोड्स की स्पीड यहाँ पर काफ़ी अच्छी थी और मैं इसको क्योंकि इतने टाइम से यूज़ कर रहा हूँ तो मैं ये भी बता सकता हूँ कि ये काफ़ी रिलायबल भी है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्पीड फ्लक्चुएशन मुझे नहीं देखने को मिला है। बाकी अपलोड स्पीड में यहाँ पे थोड़ा इंप्रूवमेंट हो सकता है। सिक्योरिटी में यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं, two fifty six bit encryption, ad blocker, anti malware, kill switch है, मल्टी ऑफ VPN की फंक्शनैलिटी, वायर गार्ड प्रोटोकॉल्स और कोई डीएनएस लीक भी नहीं हुआ था जब मैंने इसके टेस्ट करे थे। तो प्राइवेसी के बारे में बात करी जाए तो एक नो लॉग VPN है जो कि कोई आपकी IP address, browsing history, session information ये सब कलेक्ट नहीं करते हैं। बट इन्होंने यहाँ पे नीचे ये लिखा है कि our servers do store information हमारे कनेक्शन के बारे में, हमारा मेनली जो कनेक्शन टाइम स्टैम्प है उसके बारे में कि हम कितने देर तक उस सर्वर से कनेक्टेड थे फॉर 15 मिनट्स। उनका ये कहना है कि they need this information to maintain performance and troubleshooting. जैसे कि यहाँ पे नॉर्ड VPN भी रखता है, वैसे यहाँ पे Surfshark की भी प्राइवेसी पॉलिसी है और हम लोग इनको ट्रस्ट भी कर सकते हैं बिकॉज 2023 में इनका एक नो लॉग ऑडिट भी हुआ था जो कि डिलॉइट ने किया था और उन्होंने कंफर्म किया था कि Surfshark यहाँ पे कोई लॉग्स नहीं रखता है, विच इज़ ग्रेट. और यहाँ पे रैम सर्वर्स भी है, तो चाहे वो डिलीट करे नहीं करे वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाता है, बट इट्स गुड कि they are transparent about this और कोई यहाँ पे सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन वो लोग कलेक्ट नहीं कर रहे हैं। एंड लास्ट ईयर इन्होंने अपनी एक ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट्स को भी इंट्रोड्यूस किया है जिसमें ये लोग बताते हैं कि गवर्नमेंट ने इनसे क्या-क्या चीज़ें मांगी है, अगर कुछ किसी ने कुछ मांगा है, कुछ डीएमसीए रिक्वेस्ट चाहिए, कितनी आई है, वो सब यहाँ पे वो इन्फॉर्मेशन को शो करते हैं और उन्होंने क्या डेटा उनको दिया है वो भी यहाँ पे बताते हैं कि हमने ये चीज़ें दी है, लेकिन क्योंकि ये लोग नो लॉग हैं तो ये कुछ डेटा दे ही नहीं सकते। ओवरऑल जो इनकी प्राइवेसी है वो काफ़ी अच्छी है, लेकिन जो इनका ज्यूरिसडिक्शन है वो कि वो आता है नीदरलैंड्स में जो कि फोर्टीन आइज के अंदर आता है। बट क्योंकि नो लॉग है तो we can still trust this. But पहले इनका ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड था जो कि मेरे हिसाब से एक थोड़ा बेटर ऑप्शन था। स्ट्रीमिंग के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप लोग सभी प्लेटफॉर्म पे बढ़िया से स्ट्रीमिंग कर पाओगे, चाहे वो हॉटस्टार हो जाए, Netflix, Jio cinema, Sony Liv, Amazon Prime, सब पे, इनफैक्ट यूएस वाले भी बीबीसी, हुलू, इन सब पे आपकी स्ट्रीमिंग बढ़िया काम करेगी, कोई ऑप्शन, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। गेमिंग के बारे में बात करूँ तो गेमिंग में भी ये वर्क कर रहा था, फिफ्टी टू हंड्रेड की मुझे पिंग मिल रही थी। बट अगर आपका गेमिंग प्राइमरी पर्पस है ना तो Nord VPN is the most reliable option. बाकी डिवाइसेस में you can use this और अनलिमिटेड डिवाइसेस, चाहे मेरे जितने भी लैपटॉप्स हो जाएँ, जितने भी फ़ोन्स हो जाएँ, मैं अपने पूरे ख़ानदान में इसको शेयर कर सकता हूँ। तो डिवाइसेस सपोर्ट यहाँ पे अनलिमिटेड है, which is unlike that we have heard of in other VPNs, जैसे कि नॉर्ड हो गया, एक्सप्रेस हो गया, वहाँ पे एक लिमिटेड रहता है कि आप चार डिवाइसेस में, दस डिवाइसेस में यूज़ कर सकते हो, बट यहाँ पे अनलिमिटेड डिवाइसेस में you can use this VPN और सारे major डिवाइसेस पे काम भी करता है, मैकबुक पे, एंड्रॉयड पे, आईओएस पे। कस्टमर सपोर्ट की बात करी जाए तो twenty four by seven live chat support है, लेकिन जो मुझे अच्छा लगा है वो इनकी कॉम्प्रिहेंसिव गाइडलाइंस जो इन्होंने दी है, चाहे वो नॉलेज बेस हो जाए, ट्यूटोरियल्स, वीडियोज़, एफ ए क्यूज़, सब बहुत अच्छे से इन्होंने यहाँ पे प्रेजेंट किया है। Then we have split tunnel जो कि एंड्रॉयड और विंडोज़ में तो है ही, लेकिन रिसेंटली इन्होंने स्प्लिट टनल आईओएस में भी इंप्लीमेंट कर दिया है, जो कि मैक्सिमम लोग यहाँ पे नहीं कर पाते हैं। समहाउ उस पर भी इंप्लीमेंट किया है। स्प्लिट टनल क्या होता है कि मैं चाहता हूँ कि कोई ऐप्स यहाँ पे VPN के थ्रू नहीं जाए, मेरा VPN ऑन है लेकिन मैं नहीं चाहता कि अमेजॉन या स्विगी VPN के थ्रू जाए, मैं नहीं चाहता उसको यूएस की लोकेशन दिखे, उसको इंडिया की लोकेशन दिखनी चाहिए, जैसे बैंकिंग ऐप्स हो गए, तो स्प्लिट टनल उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब before I come on to pricing, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि Surfshark ने मुझे ये वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। जो भी मैं यहाँ पे बता रहा हूँ वो मेरी खुद की ओपिनियंस है, जो मेरा यूज़ है, जो मेरा रिव्यूज़ है, वो पूरे ऑनेस्ट हैं हंड्रेड परसेंट। हालांकि जो मेरा नीचे दिया गया लिंक है वो एक एफिलिएट लिंक है, मतलब if you go and purchase through that link I earn a small percentage as commission without any extra cost to you. In fact यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट ही मिलेगा, तो it's a win win situation. मेरा काम पसंद आता है, you can use my link, और आप परचेज भी करोगे तो भी यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा जो डायरेक्टली नहीं मिलेगा। It is an exclusive coupon code. तो आपको क्या करना है, आपको मेरे नीचे दिए गए लिंक पे जाना है, go dot Kripesh Advani dot com slash Surfshark. जैसे ही जाओगे इस तरह का यहाँ पे पेज आ जाएगा, you can click get Surfshark और यहाँ पर आ जाएगी उसकी प्राइसिंग। प्राइसिंग के बारे में बात करी जाए तो यहाँ पे तीन प्लान्स हैं, क्या नहीं लेना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, और यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग ड्यूरेशन के भी प्लान्स हैं। तो पहले वन मंथ वाला मत लेना, ये तो काफ़ी एक्सपेंसिव होता है। आपको यहाँ पे ट्वेल्व मंथ्स और ट्वेंटी फोर मंथ्स में से ही एक लेना है। As usual twenty four months की यहाँ पे बेस्ट प्राइसिंग आपको मिलेगी। यहाँ पे दो प्लान्स हैं, Surfshark starter, Surfshark one और एक और वन प्लस है। वन प्लस इंडिया में लेने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि वन प्लस में जो नया फीचर है वो है इनकॉग्नी। इनकॉग्नी इंडिया में वर्क नहीं करता है, तो you don't bother with this plan, ये गलती से भी मत ले लेना if you are buying in India. US के हो तो ही लेना, outside of US this plan doesn't work. उसके बाद यहाँ पे दो प्लान्स हैं। स्टार्टर में आपको VPN वगैरह मिल जाएगा जो मैंने अभी तक बताया है, और Surfshark वन के अंदर यहाँ पर आपको कुछ एंटीवायरस भी एक मिल जाता है, एक सर्च का फीचर है, एक अलर्ट का फीचर है। मेनली यहाँ पर एंटीवायरस है जो major वैल्यू आपको प्रोवाइड करेगा। एंटीवायरस के बारे में मैं आगे बताऊंगा, बट ये दोनों प्लान are value for money. You can buy any of these plans और कूपन कोड ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगा, आपको अलग से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे अगर मुझे VPN वाला चाहिए तो यहाँ पे ले लेंगे। पेमेंट में you can pay with crypto as well, international credit या डेबिट कार्ड आपके चल जाएंगे। यूपीआई पेमेंट्स यहाँ पे नहीं चलेगी क्योंकि इंडिया में VPN के लॉस थोड़े कठिन है। अब बात करते हैं इसके कुछ स्पेशल फीचर्स के बारे में। एंटीवायरस के बारे में बात करी जाए तो VPN के अंदर ही यहाँ पे लेफ्ट कॉलम में आपको ये एंटीवायरस दिख जाएगा। एंटीवायरस में सारे एसेंशियल फीचर्स आपको मिल जाते हैं। रियल टाइम प्रोटेक्शन है, you can schedule your scan, scans और ऑटो डिलीट, क्वारंटीन वगैरह सब कुछ ये कर देता है। मेरे हिसाब से एक लाइट वेट और ईजी टू यूज़ एंटीवायरस है ये। It can get the job done for the most people out there. So क्या इनका एंटीवायरस एक्स्ट्रा फिफ्टीन डॉलर्स के वर्थ इट है? मेरे हिसाब से हाँ, फॉर एक्स्ट्रा फिफ्टीन डॉलर्स दो साल का एंटीवायरस इज़ वर्थ इट।
वैसे पहले इतना अच्छा हुआ नहीं करता था, 2025 में ही ये अच्छा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे एड ब्लॉकर भी है, क्लीन वेब 2.0 के नाम से इनका एड ब्लॉकर आ जाता है, जो कि काफ़ी अच्छे से बहुत सारे आपके एड्स को ब्लॉक कर देता है। ब्लॉक करके लेआउट वो आपके वेब पेज का चेंज करके उसको काफ़ी ईजी टू रीड भी बना देता है। ऐसा नहीं है कि अगर कोई ऐड है तो वो बीच में वाइट बॉक्स दे देगा, वो नहीं रहेगा। लेआउट काफ़ी क्लीन ये कर देता है। और इनका एक क्रोम एक्सटेंशन भी है, तो अगर आपको एड ब्लॉकर बढ़िया वाला चाहिए तो इनका क्रोम एक्सटेंशन डाल दो, वो भी आपको मिल जाएगा। देन इसका एक और फीचर है ऑल्टरनेटिव आईडी का। फ़ोन नंबर पे मैं बाद में आता हूँ, पहले तो ये ऑल्ट ईमेल आपको मिल जाता है। तो ये टेम्प्रेरी ईमेल्स हैं जो कि मेरे हिसाब से बढ़िया है कि आप लोग अपना रियल ईमेल मत दो, यहाँ से एक नया ईमेल को क्रिएट कर दो। आप लोग ये वाला ईमेल दूसरी जगह पे दे दो, कोई भी न्यूज़ लेटर पे सब्सक्राइब कर रहे हो, कोई भी अकाउंट बना रहे हो, तो टेम्प्रेरी ईमेल्स ये वाले बढ़िया हैं और जो भी ये ईमेल्स आएंगे ये आपको आपके लिंक्ड ईमेल पर आ जाएंगे। उसके बाद इनका एक फ़ोन नंबर भी है। फ़ोन नंबर आपको यूएस का एक वर्चुअल फ़ोन नंबर मिल जाएगा जिससे आप लोग कॉल और मैसेजेस कर सकते हो। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस पर आप लोग ओ टी पीज़, वेरिफिकेशन कोड्स वगैरह नहीं ले पाओगे। फॉर एग्जांपल मुझे व्हाट्सएप बनाना है वहाँ के नंबर से, तो वो अवेलेबल नहीं रहेगा, इसीलिए आई वोंट रिकमेंड दिस। अगर आपको वो चाहिए तो गो विथ क्रिस्प कॉल, उसका भी मैं नीचे लिंक दे दूंगा। That is best for US phone numbers. Now before I jump on to pros and cons, अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो you can support me by using the links from the description section below. It really helps me a lot. Now coming on to pros, unlimited devices है, speed, security, privacy, ad blocker, antivirus, support बढ़िया है और काफ़ी ईजी टू यूज़ है फॉर बिगनर्स। जिस प्राइस पॉइंट पे आ रहा है it is really good. Cons यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं है, दो माइनर से कॉन्स है। पहला तो जो इसका ज्यूरिसडिक्शन है वो फोर्टीन आइस के अंदर आता है, जो कि नीदरलैंड्स में, एंड ये लोग टेम्प्रेरी कनेक्शन लॉग्स रखते हैं जैसे कि नॉर्ड VPN वाले भी रखते हैं। सो क्या Surfshark 2025 में भी एक अच्छा बजट VPN है? देखो यहाँ पे जो आपको फीचर्स मिल रहे हैं, स्पीड, सिक्योरिटी, प्राइवेसी, एक अच्छा यूज़र इंटरफेस, अनलिमिटेड डिवाइसेस पे यूज़ कर सकते हो, एंटीवायरस भी है, एड ब्लॉकर भी है। जिस पैकेज के साथ में ये आ रहा है और जिस वैल्यू पे आ रहा है, I can still say in 2025 this is the best value for money VPN in 2025. No other VPN comes close to it, जिस वैल्यू पे जो सारी सर्विसेज आपको प्रोवाइड कर रहा है। हालांकि अगर आपको गेमिंग की तरफ जाना है तो नॉर्ड VPN देख लो। अगर आपको बहुत ज़्यादा ट्रैवल करना है, रिलायबल वाला बहुत ज़्यादा आपको चाहिए कि चाइना वगैरह में भी चले, तो एक्सप्रेस VPN देख लो। बट बजट में for most users I think Surfshark is the best option. मैं पर्सनली यहाँ पे बहुत सारे VPNs को यूज़ करता हूँ, लेकिन अगर मुझे सिर्फ एक ही खरीदना होता तो वो शायद से Surfshark होता। So that is it from my side. Thank you so much for watching. To support my work, use the links in the description section below, and I'll see you guys in the next one. Goodbye.